नॉर्मली आमतोर से बबबर शेर अकेला दिखता है टाइगर अकेला दिखता है यहाँ पर मतलब हजारों टाइगर एक साथ बैठे हुए हैं कॉंग्रेस पार्टी के कार्य करता मोधी जी का अपने चेहरा देखा आज कल देखा है पहले 56 की छाती हुआ करती थी अब पहले 56 की चाती है आप कहते भाईया मैं नॉन बायोलोजिकल हूँ मेरा तो सीधा भगवान से रिष्टा है डाइरेक्ट कनेक्शन है पैनिक में आ गए गवरा गए जब आदमी घर बढ़ाता है उल्टी सीधी बाद बोलता है हिंदुस्तान के प्रधान मंतरी सब को कह रहें कि भाईया आप लोग बायोलोजिकल फूरा हिंदुस्तान बायोलोजिकल नरेंद्र मोधी नॉन बायोलोजिकल आप लोग एक दूस और फिर भगवान ने चुनाव में उन्हेंने से उनको सबक सिखा दिया उत्तर प्रदेश में अवधेश सिंग ने अयोधिया में बीजेपी के कार्यकर्ता को हराया है कि रियालिटी है कुछ दिन पहले मैं अमरीका गया अमेरिका गया वहां बड़ा शहर है डैलस जानते हो डैलस नाम सुना आपने सुनाए डैलस सुनाए क्यों सुनाए मैं बताओं क्यूंकि हर्यान से हजारों युवा यहां से भाग कर डैलस जाते हैं अमरीका जाते हैं हर्याना में उनको रोजगार नहीं मिल सकता हर्याना में उनका भविश्य नहीं है इसलिए यह सारे के सारे 15-20 हजार हर्याना के युवा हिंदुस्तान से गए तर्की गए तर्की से कजाकिस्तान कजाकिस्तान से साउथ अमेरिका साउथ अमेरिका का पूरा चक्कर काटा उसके बाद पैनामा के जंगल से निकलते हुए अमेरिका गए यहां उनको कुछ है नहीं कुछ कर नहीं सकते हैं जब मैं वहां पहुँचा हमारे एक कार्यकरता ने मुझे कहा कि देखिए आप राहुल जी जो हर्याना से यहां लोग आए हैं अलग-अलग बिस्ट्रिक्स से आते हैं उनसे मिलीए आप मैंने सुचा अच्छा इडिया है देखता हूँ अर्याना से जो लोग भाया दियान से दियान से आपको नहीं गिरना है बीजेपी को गिरना है जोश बहुत है अंदर आज फुल है एंजिन पूरा स्टार्ट है तो मैंने का चलो जाके मिलते हैं गया 15-20 लोग छोटे से घर में रहते हैं एक कमरे में एक साथ खाना पकाते हैं एक साथ सोथे कोई जगया नहीं यहां से दोड़ कर गए भाग कर गए उन्होंने मुझे बताया कि राहुल जी समुंदर में हम गए छोटी सी बोट में पता नहीं था क्या होगा डूब जाएंगे मर जाएंगे हमारे मित्र मरे बोट के बाद हम साथ अमेरिका पहुचे साथ अमेरिका के बाद माफियाज ने हमेरे पकरना शुरू किया रोट पे रोकते थे, पिस्टॉल निकालते थे, कहते थे पैसा देओ, हमारा सारा पैसा लूट लिया, जंगल से हम निकले, पैनमा के जंगल से हम निकले, हमने अपने दोस्तों को मरते हुए देखा अपनी आखों से, उनकी लाशें देखी हैं, उन्होंने वीडियो भी दिख आई मुझे कि यह देखिए हम नाउ से ऐसे गए हम जंगलों में ऐसे गए मैंने उनसे पूछा भई एक बात बताओ यहां से आप अमरीका गए कितने पैसे लगे कहते हैं 35 और 50 लाख के बीच में लगते हैं मैंने उनसे पूछा भई आप जा रहे हो अगर आपके पास 35 लाख रुप्या है तो आपने हर्याना में बिजनस क्यों नहीं खुला छोटी सी दुकान क्यों नहीं चलाई कहते राहुल जी हर्याना में आज 35 और पचास लाख के साथ भी बिजनस नहीं खोला जा सकता है हर्याना में सिर्फ बेरोजगारी है और महंगाई है यहाँ पे अगर कोई युवा सपना देखना चाहता है तो सिर्फ अमरीका का सपना देख सकता है और कोई सपना बचाई नहीं उन्होंने मुझे बताया मैंने उन्हें पूछा भी यह बताओ ये 35 लाग 50 लाग रुपया आपने लिये कहां से लिये आदों ने कहा राहुल जी हमने अपनी जमीन बेची दूसरों ने कहा हमने करजा लिया किस रेट पर करजा लिया 2% महीने का 24% पर हमने करजा लिया मैं सोच रहा था हर्याना के युवाव के लिए बैंक के दर्वाजे बंद चोटे दुकानदारों के लिए स्मॉल और मीडियम मैनुफैक्चर इसके लिए बैंक के दर्वाजे बंद अदानी के लिए बैंक का दर्वाजा खुला आपका करजा माफ नहीं हो सकता वो जो अमरीका गए हैं उनका करजा माफ कभी नहीं होगा मगर अधानी जैसे लोगों का का अमरीका में कि राहुल जी एक काम कीजिए आप हमसे तो मिल लिए मगर हमारे बच्चे जो हैं कि हमारे परिवार हैं कि वो हिंदुस्तान में है हम अब अमरीका आ गए हैं हम वापस नहीं जा सकते अगर हम यहां से निकल गए, हमें वापस नहीं आने देंगे, ग्रीन कार्ट नहीं है, तस साल लगेंगे ग्रीन कार्ट के लिए, राहू जी एक काम कीजिए, आप हमारे बच्चों के पास जाइए, परिवार के पास जाइए, और उनसे कहिए कि उनको डरने की कोई जरूरत नहीं है उन्हें रोने की कोई जरूरत नहीं है हम अमरीका में हैं हम काम कर रहे हैं उनको घबराने की जरूरत नहीं है तो मैंने सोचा बिलकुल सही बात है और जैसे ही मैं अमरीका से वापस आया मैं करनाल गिया वहाँ पे उनी परिवारों के बच्चों माताओं से फैमिली से मैं मिला तो आप सोचिए एक तरफ अमरीका में दस पंद्रा लोग युवा हारियाना के युवा बैठे कम्प्यूटर में उनका चेहरा दूसरी तरफ हम करनाल में हमारे साथ उन युवाओं के परिवार छोटे छोटे बच्चे माताएं भाई बहन सब एक साथ और फिर मैंने इन से बात शुरू की बात चीर चल रही थी एक माने मुझे कहा राहुल जी मेरे बेटा का एक्सिडेंट हो गया मुझे नहीं मालूम कि मैं उसे अब कभी देखूंगी बच्चे से मैं मिला था एक्सिडेंट हुआ किसने गाड़ी मार दी पूरी पेट की सजरी होई चल नहीं बाता है अकेला ट्रेलर में सोता है उसकी मैंने फोटो देखी ट्रेलर की कुछ नहीं है उसके पास और उसको आकर लोग पीटते है रात को आकर उसकी पिटाई होती है उसकी मा मुझे कहती है मैं नहीं जानती कि मैं कभी उसको देख पाऊंगी बात चल रही है और एक बच्चा चोटा सा नाम देव दौरता हुआ जाता है और कंप्यूटर को पकड़ता है चिलाने लगता है पापा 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 वापस आओ पापा वापस आओ रो रहा है चिला चिला कर मैंने ऐसा ऐसी आवाज मैंने सुनी नहीं आज तक जो मैंने करनाल में हर्याना के बच्चे की सुनी पापा वापस आओ, पापा देख रहा है बच्चे को मुस्कुराने की कोशिश कर रहा है कह रहा है कि घबराओ मत बेटा, घबराओ मत उसके आँखों में भी आशु है, वो छुपे हुए, दिख नहीं रहे है बेटा चिला रहा है, ये है आपका हरियाना बाप उधर, उसके आँख में आशु, वो दिखा नहीं पा रहा है बेटा इधर, चिला रहा है, ये हरियाना यहाँ आपको कुछ नहीं मिल सकता, आपने दस साल इनकी सरकार देखी है यहाँ पे आज कल ड्रग्स पहल रहा है, पुरा हिंदुस्तान जानता है पता नहीं आपने सुना या नहीं सुना, अधानी के पॉट में हजारों किलो हेरोईन पाया गया था अगबार पढ़ा आपने, पढ़ा, किसी पर कारवाई हुई, कोई कोट केस हुआ, किसी को पकड़ा गया नरेंद्र मोधी ने कहा कि भाया, अधानी के यहाँ पॉट में हेरोईन पकड़ा गया है, मैं कारवाई करूँगा, मैं देखूँगा, हर्याना कौन कोकेन बेज रहा है, कौन हेरोईन बेज रहा है बोला लो रेंद्र मोधी ने, क्यों नहीं बोला, क्यों नहीं बोला, क्योंकि अधानी उसकी मार्केटिंग करता है यहां यहां किसानों किसानों से उनका हक चीना जाता है रोज आप मेहनत करते हो आप प्रडक्शन करते हो आप देश को भोजन देते हो आपको सही दाम मिलता है दान के लिए गेहूं के लिए सही दाम मिलता है अरे भई किसी के जेब में तो पैसा जा रहा है न अगर आपके जेब में नहीं जा रहा पैसा आसमान में तो नहीं उड़ रहा न किसी ना किसी के जेब में तो जा रहा है न storage terminal उसके cold chain उसकी अमबानी के department store या भीया आपके जेब में पैसा आएगा या फिर अदानी अमबानी के जेब में पैसा जाएगा सिधी सी बात है इसलिए हमने निन्ने लिया है कि सरकार आने का एक दम बात आपको हम यहीं MSP दे देंगे minimum support price मैं यह क्यों बोल रहा हूँ वो जो बच्चा है न देव मैं उसके आँखूं आसूं हमेशा के लिए हटाना चाता हूँ मैं नहीं चाता हूँ कि देव जैसे लाकों बच्चों लाकों बच्चे हरियाना में हर सुबह उठें पापा की याद करें और रोएं मैं ऐसा हरियाना नहीं चाता हूँ हम यह नहीं चलने देंगे यह नहीं होने देंगे और यह सिर्व में एक बच्चे की बात नहीं करना हूँ जब किसान से उसका धन चीना जाता है उसके आंसुनी दिखते क्योंकि खुल को रो नहीं सकता मर जाएगा इंसेक्टिसाइट पीजाएगा हिंदोस्तान का किसान मगर आंसुनी निकलेगे यह सचाः है हर्याने के किसान को मैं जानता हूँ आपके साथ मैंने क्हेती की है हर्याना में मैंने देखा है क्या हो रहा है हर्याना का किसान नहीं रो सकता है चुपाने पढ़ते हैं आसू बच्चे रोते हैं भूक लगती है बच्चे रोते हैं ऐसा हमें नीच यह रहा है रहा दियाना कि और जहां भी देखो उन्हीं लोगों को फाइदा होता है एरपोर्ट देखो अधानी बंबाई का एरपोर्ट लखनाउ का एरपोर्ट सारे के सारे एरपोर्ट अधानी मॉबाईल फोन चलाओ अंभानी पोट्स को देखो, अदानी, अब ये खेती में आना चाहरे है, ये जो काले कानूने इन्हीं दोनों के लिए बनाए गए है, गल्थ फैमी में मत होईए, जी एसटी इन्हों दोनों के लिए बनाए गया है, नोट बंदी इन दोनों के लिए बनाए गया है, दो मेन हैं, इनके इनको देखना यह देख सकते हैं आपने शादी देखी इनकी शादी देखी अम्मानी की बेटे की देखी करोणो रुपए ऐसे फेको कोई अमरीका से आके डांस कर रहा है कोई बॉलिवूड से आके नाच गाना चल रहा है हिंदुस्तान देख रहा है कि देखता जा रहा है अयोदिया में वहारे क्यों अयोदिया में मंदिर खोला वहां अधानी दिखें अमिता बच्चन दिखें बॉलिवूड पूरा दिखिया मगर गरीब किसान एक नहीं दिखा आपको वहां पर हिंदुस्त सच है इसलिए तो अडवे अवदेश अवदेश इनको पठका है अवदेश हुआ है वहां का MP अवदेश कुमार जो अयोदिया में जीता है इसलिए तो जीता है कि पूरा हिंदुस्तान देख रहा है आपने राम मंदिर खोला सबसे पहले आपने राश्वपति से कहा कि भाया आप आदिवासियों आप तो अंदर आई नही कंदिया आपने किसी बढ़ाई को देखा शीर किसान को देखा मजूर को देखा कोई नहीं डानस गाना चल रहा है प्रैस वाले हाए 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 कर रहे है नाज गाना ठ Warm सुन conscious फूल रहा है पूरा हिंदुस्तान डान्स कर रहा है कि यह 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 रियालिटी आपकी तो आप कहोगे कि कॉंग्रेस पार्टी क्या करेगी तो मैं आपको बताता हूं मैं शुरुआत की बात करता हूं सबसे पहले गरीब लोगों के जेब में डाइरेक्ट पैसा डालना है सीधा और भाईया मैं आपको बता रहा हूं ये मैंने लोकसभा में वाइदा किया था है मैंने वायदा किया था कि हर गरीब परिवार के बेंक कशंब में सुनो हर गरीब परिवार के ृऊंप के मैं और कॉंग्रेस पार्टी इंडिया गट बंदन एक लाक रुपेस साल के अंदर डालने जा जा देए येमने का था यह मैं छोड़ूँगा नहीं आज नहीं तो कल मैं बता रहा हूँ याद रखो आप जितना पैसा इन्हों ने अंबानी यादानी को दिया ना मैं उतना ही पैसा निकाल कर हिंदुस्थान के किसानों को देने जा रहा हूँ मुझे कोई फरक नि पठता मीडिया वाले कुछ बोले ना बोले चोटे पिस्नस वालों को मिटल साइज बिजनेस वालों को बेरोजगार युवाओं को किसानों को मजदूरों को जब नैशनल लेवल पे सरकार आईगी हमारी जो आने वाली है उसी टाइम जितना पैसा नरेंद्र मोदी ने अदानी और अंबानी को दिया है गिंती से मैं उतना ही पैसा हिंदूस्तान के गरीब लोगों मुदी मगर अब हरियाना की बात अब हरियाना की जनता के जेव में डायरेक्ट हम पैसा डालना चाते है सबसे पहले महिला शक्ती प्रोग्राम 2000 रुपे महीने के महिलाओं के बैंक अकाउंट में हरियाना की सरकार डालने जा रही है सिलिंडर कितने का है आज कल कितने का है 1100 500 का हो जाएगा पुरानी पेंशन स्कीम यह उन्होंने आप से छीनी हम यह आपको वापिस देने जा रहे है 6000 रुपे बुज़ूर्ग लोगों को डिसेबल लोगों को और विद्वाओं को 6000 रुपे महीने के युवाओं को जो सरकार में 2,00,000 वेकंसीज है वो हम देने जा रहे हैं मगर सुनिये सबसे जुरुरी बात सुनिये यह जो 2,00,000 नौकरियां दी जाएंगी हर्याना के युवाओं को दी जाएंगी यह हर एक जात को सब को फैर्नस के साथ इक्वली दी जाएंगी यह हर्याना की हर एक जात को यह नौकरियां मिलेंगी सब की सब को किसानकों मैंने कहा कि MSP GUARANTY करके हम आपको देंगे और जो आपका भीमा का पैसा है वा आपको 6 महीने बाद एक साल बाद तीन साल बाद नहीं मिलेगा जैसे ही नुकसान होगा उसके एक गम बाद आपको आपका भीमा का पैसा दिया जाएगा गरीबों को सोगज का प्लोट साड़े तीन लाक रुपए दो कमरे के घर के लिए और तीन सो यूनिट फ्री में बिजली 25 लाक रुपए का हेल्थ इंचुरंस जैसे हमने राजिस्तान में किया था हम हर्याना में करने जा रहे हैं कि आखरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूं लड़ाई कॉंस्टिट्यूशन को बचाने की है यह आप समझ लीजिए कि कॉंस्टिट अ हाँ अगनिवीर का मैं अगनिवीर का मैं आपको दो मिनट में समझाता हूं प्रिसस के माँ देव की बात करता हूं वह बच्चा जो रो रहा था को कि क्यूं रो रहा था कि उसको पिता के लिए जो भी रास्टे थे रोज़दार के जो भी रास्टे थे उन सब को नरेंदर मोदी ने बंद किया एक के बाद एक एक के बाद एक जो भी रास्ते देव के पिता के लिए खुले थे उन सब को नरेंद्र मोदी जी ने अमबानी ने अदानी ने और अमिज शा ने बंद किये हैं सबसे पहला दर्वाजा रोजगार का था चोटे बिजनसेज चलाने में एंटरप्रणर्शिप करने में चोटी चोटी फैक्टरी मिडल साइज फैक्टरी में रोजगार मिलता था नोट बंदी की जी एसटी गलत जी एसटी लागू की और हिंदुस्तान के सारे के सारे जो चोटे बिजनसेज थे खतम कर दिया और कोविट के समय अरब पतियों को पैसा दिया उनको बचा दिया और जो चोटे चोटे दुकानदार थे स्मॉल बिजनस वाले थे उन सब को खतम कर दिया कुछ नहीं दिया उनको तो रोजगार का रास्ता बंद कर दिया उसके बाद पब्लिक सेक्टर का रास्ता था देव के पिता के पास वो पब्लिक सेक्टर में जा सकता था वो भी बंद कर दिया कहा नहीं भईया हम सारा का सारा प्राइबटाइज कर रहे हैं सरकार में नौक चाइना में जाके हिंदुस्तान की सेवा करता हूं वो भी रास्ता छीन लिया अगनिवीर लागू कर दिया और वो भी रास्ता बंद कर दिया तो इसलिए वह अमरीका गया है और इसलिए उसका बेटा यहां रो रहा है यह प्लान करके किया गया है यह गलती से नहीं हुआ है यह सारे के सारे रास्ते जान मूच के बंद किया जा रहे हैं क्यों क्यूंकि अमबानी और अधानी जैसे लोग चाइना का माल हिंदुस्तान में बेचना चाहते हैं फाइदा किसको होगा चाइना को चाइना के युवाओं को अधानी को अमबानी और मार्केटिंग किसकी हो झाल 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 झा झाल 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 झाल